अपने जीमेल आइडी से फिर उस सेनल को आपको अपने मोबाइल नंबर से वेरिफाइग करवाना होगा वेरिफाइग करवाने के बाद आपको उस सेनल पर रेगुलर वीडियो अपलोड करने है और जब आपके वीडियो अप्लोड करने के बाद जब आपकी एक जार सब्सक्राइबर और चार जार ओवर्स वास्टेम पूरा हो जाएगा तब आपको उस सैनल को अपने एडसेंस एकाउंट से लिंक करना पड़ेगा आपको अपने खुद के नाम का एक एडसेंस एकाउंट बनाना पर जब एडसेंस एकाउंट आप अपने योटूब से लिंक कर दोगे तो थोड़े दिन बाद आपका योटव एक मॉनीटेजेसंस का बटन होगा वो इनेबल कर देखा जब आपका monetization enable हो जाएगा तब आपके वीडियो पर green color का dollar का send दिखाई देगा और जब इदिखने लग जाएगा तब आपका जो adsense account जो link किया था आपने youtube से उस adsense के जरीए आपके वीडियो पर ads आने सलू हो जाएगी जब आपके वीडियो पर ads आने लग जाएगी तब उस ads का आपको पैसा मिलेगा और वो पैसा सारा आपके उस adsense account में जमा होगा जो adsense account आपने अपने youtube सेनल से link किया था उसके बाद जब उस ads का पैसा करीबन 10 डॉलर पूरे हो जाएंगे तब आपके घर के address पर जो आपने adsense account बनाया था उस वक्त जो आपने address डाला था उस address पर आपके 10 डॉलर पूरे होते ही आपको एक verification pin मिलेगा उसमें चार नमबर आएंगे वो आपको confirm करना पड़ेगा अपने adsense account में उसके बाद जैसे आपके वीडियो पर ads आती रहेगी और जब आपके 100 डॉलर पूरे हो जाएंगे तो वो 100 डॉलर आपको 12 तारीक या 15 तारीक बीस में आपका adsense में update हो जाएगा और update होने के बाद आने वाली 21 तारीक को वो payment आपको बैंक में भेज देगा बैंक में भेजने से पहले आपको वहां पर एक payment method आएगा adsense में वो payment method आपको अपने बैंक की detail से भरना पड़ेगा जब आपके 100 डॉलर complete होते ही 21 तारीक को आपको adsense अपने बैंक में पैसा भेज देगा और वो पैसा आने में करीबन 5-7 बैंक में आ जाएगा लेकिन 100 डॉलर से ज्यादा होगा तब ही आएगा 100 डॉलर से कम होगा तो वो payment आपको नहीं मिलेगा 100 डॉलर complete होने के बाद ही मिलेगा उमीद करता हूँ आपको सब समझ में आ गया होगा अगर कोई भी doubt है तो आप नीचे comment करके मुझे पूछ सकते हैं और मारे सेनल को सब्सक्राइब जरू करें निचे वाल बटन को दबा कर और इस वीडियो को लाइक जरू करें और अप